नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी बैनेवाल कंस्ट्रक्शन में एक बार फिर्शे आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कम लागत में मजबूती से समझोतक किये बगेर एक अच्छा और सुन्दर घर कैसे बनाएं दोस्तों आज के इस महेंगाई के द लागत लगा देते हैं जिसका कोई मतलब नहीं होता है और पैसे की बरबादी होती है तो आज हम इनहीं बिंदूओं पर बात करने वाले हैं कि मजबूती और डेकोरेशन से समझोतक किये बगेर कहां कहां हम लागत को कम कर सकते हैं यह दस बात हैं आपको क्रम बाइज बता करें वीडियो सुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि अच्छे से अच्छी वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पहुँछ सके लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना दोस्तों बिलकुन ना भूलें तो दोस्तों पहला जो step है वो मैं आपको वदाय देता हूँ मकान बानाले से पहले अपनको क्या करना है घर बनाते समय सबसे पहले जो step है आपको लेना है कि सबसे पहले आप किसी अच्छे architect से अपनी जरूरत के हिसाब से घर के एक drawing तैयार करा लें इस सबसे लगवाएगा दोस्तों कई वार जानकारी ना होने की कारण या तो हम आवश्यक्ता से ज्यादा सर्या लगा देते हैं या कम सर्या लगा देते हैं जो की ठीक नहीं है दोस्तों आपको एक वाक्या अपना हां बताता हूं मेरे एक मित्र का construction का कारी चल रहा था तो एक बार भी अपना 16 mm का ले लिया उसने डिस्टिविशन बार भी 16 mm का मैंने मेरे मित्र से का कि यह तू क्या कर रहा है इतनी सर्या देने की जरूरत क्या है क्या आप शक्ता पड़ रही है इतनी सर्या आपन जो लगा रहे हैं मुमन सर्या 10 mm और 12 mm बनता है तो वह बोला यार क् अधिकत है घर में तो गर में ही तो लग रहा है को चोर के थोरी ले जा रहा है मजबूती अपनी ही बढ़ेगी कुल्म लाकर वह नहीं माना और च्छत डलवा दी उसकी कास्टिंग करवा दी च्छत की कास्टिंग भी 5 इंची मुटाईगी कराई क्योंकि नॉलिज नहीं थ पड़ी तो मेरे कहने का मतलब यही है कि अगर आपके पास ड्राइंग है तो आप अनावस्य खर्च कोने के साथ साथ आप नुकसान से भी बच जाओगी अचा दूसरा जो स्टेप है दोस्तों मकान बनाते समय अक्सर हम गलती करते हैं कि मकान की नेम खुदबा कर जिसमें नेम बराई तक कम से कम पचास से साथ अजार रुपे हम बरबाद कर देते हैं जिसका कोई औचित नहीं है आपको करना क्या है कि आपको स्रेफ कॉलम के गड़े खुदबाने हैं जिनकी साइज आपको कम से कम छेवाई चार की रखनी है यानिक छेपिट चोड़ा और चार फिट गहरा अब इनमें कॉलम खड़े करके इनको जमीन लेविल तक वरवा दें जमीन लेवल वरवाने के बाद अब आपको क्या करना है आपको जो आउटर दीवार है हमें लेनी है मकान की आउटर दीवार पर आपको एक ग्राउंड वीम डलवाना है के वाल उसकी जैसे अपने कॉलम में जमीन लेवल तक वर गई उसकी बाद जमीन पर एक एक इंट के आप रंगत करवा दें जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं तो आउटर शिर्प आउटर दीवारों पर आप एक ग्राउंड वीम डलवा दें ग्राउंड वीम की साइज आप 18 इंची ख भी लगवाएं तो इससे आपको क्या होगा कि जो कॉलम हमारे होते उनको सब को यह बाइंड कर देगा और आपको कोई भी उसमें दिक्कत नहीं है अब दोस्तों आप नीम खुदवाने बाद भी आपको ग्राउंड वीम देना होता है तो क्यों हम एक्स्ट्रा लागत नीम इन भी सखुदा्स ăbको कितनी हइट रखनी है उतनी दीवारों की आप हाइट करने ये सिरफ आउटर दीवारे ही आपको लेनी है अंदर की दीवार इसमें आपको नहीं लेनी है जैसे कमरा या किचन की बार आ हो आपको करनी है और सारे कॉलम आपको डीपी से लेबल तक अंदर की दीवार का मजबूती के लिया से कोई रॉल नहीं होता है उसमें सिर्फ फिजूल खर्ची का लावा कुछ भी नहीं है इसका मजबूती के साफ से कोई रॉल भी नहीं होता है इसके बारे में आपको अगले पॉइंट में बताऊंगा अंदर की दीवार लगाने वाल जाइवारे के बाद आपको सारे कॉलम चाहे वह अंदर के यीद्या बहर के यानिकि जाहाँ आपकर Kit दीवार रशूई की do wow लैट बात की doow आने हैं उन सभी पर आपको sought, के dpc beam डालना आसान वासाम आपको बता दों कि जहाँ भी आपके drawing के हिसाब से दीवारे आ रही हैं उन सभी पर आपको डीपी सी बीम डालना है उसकी रंगत करके जैसे आपने मिट्टी का बर्त करा दिया मिट्टी का बर्त करा के जाजा आपकी दीवार आनी है उसमें या तो आप पत्थर होता वो बिश्वाद है या फिर एक एक दो दो अपना लोड ले रहा है और डीपी सी बीम अपना लोड ले रहा है अब इसके बाद आपको दूसरे जो परण करना है डीपी सी बीम डलने के बाद आपको अंदर की दीवार सारी चार इंची रखनी है क्योंकि अंदर की दीवार का काम सिर्फ पार्टी संका होता है मजबू का कोई काम नहीं होता वो सिर्फ पार्टिसन का उसका रोल होता है कई लोग तो अंदर पलाई या ऐल्मूनियम की दीवार लगवा देते हैं सिर्फ पार्टिसन के लिए हां आउटर की दीवार आपको सेप्टी परपज के हिसाब से नौन्ची की ही रखनी है अगला जो करते समय सारी कंपनियों के सेल्समेन और डिस्ट्रिब्यूटर आपके पास गिद्गी तरह मढराने लग जाएंगे कि सर हमारा सेमेंट वाटर प्रूफ है इसमें सीलन नहीं आती है सरीया में जंग नहीं लगेगी मतलब आपका टोटल ब्रेंड वास वो लोग कर देंगे और आप उनकी बातों में आकर वाटर प्रूफ के नाम पर महंगा सीमेंट ले लेंगे जिसकी कीमत लगवक साड़े चार सो के आसपास होती है और उनका सीमेंट बिकने के बाद आपको सेकल भी नहीं दिखाएंगे क्योंकि उनका काम तो हो गया तो आपको क्या करना है आप आपको मार्केट में जो सीमेंट सबसे सस्ता लगे वो लेना है बस उसमें आपको देखना है कि उसकी पैकिंग डेट और एक्सपारी डेट क्या है जो सीमेंट के बोरे पर लिखी होती है चाहे वो किसी भी कंपनी का हो अगर सीमेंट ज्यादा पुराना है तो आपको नहीं लेना है दूसरा आपको नकली सेमेंट नहीं लेना है आजकर नकली सेमेंट की मार्केट में भरमार है इसके लिए आपको कंपनी के ऑथ्राइज डीलर से ही सेमेंट खरीदना है यह कंपनी के मार्केट सेल्समेंट से संपर करके लेना है इनके नंबर आपको सारी कंपनियों के नमबर गूगल्स पर मिल जाएंगे मैं किसी भी पर्टिकूलर सीमेंट कंपनी का आपको नाम नहीं ले रहा हूं क्योंकि यह कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है आप जो चाहें जो कंपनी का सीमेंट ले सकते हैं सिर्फ इसमें आपको पुराना नहीं लेना है डेट आप पै कोश्टली होने के साथ साथ इतना मजबूत भी नहीं होता है क्योंकि यह सिर्फ एक जाली से रुका हुआता है जिसमें नट या बोल्ट के हिसाब से रोकते हैं छोटे छोटे पेश लगाते हैं तो कुछ साल बाद गलने सुरू हो जाते हैं तो फोर्शीलिंग नीचे भी इसकी जगह पर आप प्योपी करा सकते हैं प्योपी में भी एक से एक अच्छी डिजाइन आती हैं और काफी सुंदर भी लगती हैं यह इतनी कोश्टली भी नहीं होती अमूमन 35-40 रुपे फिट में हो जाती है और अगर बात करें फोर्शीलिंग की तो इसका रेट लगव है तो आप काफी लागत बचा सकते हैं इसके बाद आप जहां लागत कम कर सकते हैं तो आपको टाइल्स से या पत्थर में से टाइल्स का चुनाब आप करें क्योंकि पत्थर कोश्टली होने के साथ साथ इसमें लेवर का भी ज्यादा खर्चा आता है अगर हम मेडियम रें से रुपे स्कॉार फिट पड़ता है फिर इसकी क्वाल्टी भी कई वार खराब निकल आती है पीला-पीला सा ये कलर छोड़ देता है जैसे आपने देखा भी होगा कई जगों पर तो ये काफी बद्दा लगता है वही टाइल्स की अगर बात करें तो मीडियम क्वाल्टी की टाइल्स आपको 50-60 रुपे स्कॉार फिट के साब से मिल जाती है और लेवर का रेट भी टाइल्स लगाने का लगवक 15-20 रुपे स्कॉार फिट का होता है तो इसमें अगर अंतर की बात करें तो लगवक 70-80 रुपे स्कॉार फिट के आप से अंतर आ जाता है उसके बाद दोस्तों ये तो बात हो गई आपके structure की अब मैं बात करता हूं जैसे सरीया अपन छत्वे बांते हैं तो कई बार knowledge ना होने की वज़े से जैसा कोई बोल देता है ठेकदार बोल देता है या कोई अपना relative बोल देता है कि यार इसमें तो आप 10 mm की छत्व बंदवाएं या 12 mm की बंदवाएं तो knowledge ना होने कारण आप उनकी बातों में आ जाते हैं तो इसमें कई बार आप नुकसान भी उठा सकते हैं जा आपको 10 mm की लगानी होती है वहां 12 mm की लगानी होती है वहां आप 10 mm की लगा देते हैं तो सरीया में आपको क्या करना है जो आपकी architect है वो आपको स सरीया लगानी है उसके बाद दूस्तों बात आती है छत कास्टिंग के कई बार मैंने देखा है कि लोग यह समझते हैं कि ज्यादा मुटाई अगर हम छत में लेंगे तो उससे मजबूती ज्यादा होगी तो इस चक्कर में वह साथ से आठाट इंची मुटाई ठिकने से छत लग रही है तो आप कास्टिंग साड़े पांच लाश्ट आप चैन्ची करा सकते हैं उससे उपर आप कास्टिंग ना लें तो दोस्तों यह दस बात हैं मैं आपको बताई हैं जिनमें आप मजबूती को ध्यान रखते हैं जिसमें मजबूती आपका कोई फरक नहीं पड़ और चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें धन्यवाद दोस्तों